अस्सलाम वालेकुम। Hi dear friends, welcome back to my channel Karnatakavlogger Falaknaaz kitchen में स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको Stuffedbaigancurry की रेसिपी देने वाली उम्मीद करती हूँ पसंद आएगी। यहाँ पे मैंने चार स्पून मैंने वाइट तिल को भून लिया है। चार स्पून मैंने यहाँ पे पीनट्स को ना इस तरह से लाइटली भूनना है, ठीक है। अच्छे से इसमें जो है महक आनी चाहिए, उस तरह से भूनिएगा। उसके बाद मैंने एक स्पून ज़ीरा डाला है, उसको भी अच्छे से भूना है मैंने। उसके बाद जो कोकोनट है, मैंने यहाँ पे हाफ कप कोकोनट लिया है, कद्दूकस करके इसको भी लाइटली भून लूँगी। इन सारों को मैं इकट्ठा करूँगी और इसमें थोड़ी सी इमली डालूँगी और इन्हें जार में डालकर इनका एक अच्छा सा मसाला रेडी करूँगी, पेस्ट वाला पानी डाल के। उसके बाद मैं यहाँ पे डालूँगी हल्दी हाफ स्पून, नमक स्वाद अनुसार, फिर भी ग्रेवी में भी आप डाल लीजिएगा, तो स्वाद अनुसार यहाँ पे डाला है थोड़ा सा। और मैंने रेड चिली का बड़ा स्पून डाला है और इसे अच्छे से मिक्स करूँगी मसालों को अच्छे से कोट करने के लिए। और मैंने यहाँ पे चार बैगन लिए हैं, कट लगा के इन्हें पानी में रखा ताकि ब्लैक ना हो। अक्सर बैगन जो है ब्लैक हो जाते हैं, तो ये जो मैंने मसाला रेडी किया था इसमें मैं बैगन में भर दूँगी ताकि इनका जो अच्छा मसालों का जो टेस्ट है वो बैगन में आ जाए, ठीक है। जैसे पानी से निकाला मैंने मसालों को, इस तरह से इसमें स्टफ़ किया है। बहुत अच्छी Curry बनती है। आप इसे रोटी में, चावल में, किसी में भी जो है सर्व कर सकते हैं, लंच या डिनर में। बहुत यम सी है और बहुत जो आप इसे स्टोर करके भी रख सकते हो। ये देखिए थोड़ा जो मसाला बचा था मैंने इसे पानी डाल के इस तरह से पेस्ट बना के रख लिया है साइड में और बैगन को स्टफ़ करके रखा है। तो चलिए चलते हैं। यहाँ पे एक कढ़ाई ली है, उसमें दो स्पून मैंने तेल डाला है। देखिए डिफरेंस, मैं तेल बहुत कम यूज़ करती हूँ, आपको चाहे तो ज़्यादा आप डाल सकते हो, मैं बहुत ही कम ही यूज़ करती हूँ। तो तेल जैसे गर्म होगा मैंने यहाँ पे तेज़पत्ता डाला और मीडियम साइज़ की प्याज को कट लगाया था वो मैंने ऐड किया और इसे अच्छे से भूनना है हमें। जैसे जैसे भूनेंगे मतलब ब्राउन करेंगे, इसे अच्छे से भूनेंगे, ठीक है। अच्छे से भून लीजिएगा ऑनियन को। इस तरह से भूनने के बाद मैंने एक बड़ा स्पून गार्लिक जिंजर कोथिमीर का पेस्ट डाला और उसे भी अच्छे से भूनना है मुझे। अच्छे से भून गया। भूनने के बाद जो है आप इसमें जो मसाला आपने रेडी किया हुआ था जार में वो ऐड कर लीजिएगा। यहाँ पे फ्लेम को मैंने मीडियम रखा है। देखिए ये सारे मसाले को मैं यहाँ पे ऐड करूँगी, थोड़ा पानी भी डाल दूँगी और मसालों को अच्छे से भूनूंगी। सारी चीज़ें भून कर ही हमने मसाला बनाया था, लेकिन फिर भी मैं इसे अच्छे से भूनूंगी। दो चार मिनट के लिए अच्छे से भूनना है मुझे। जैसे ही दो चार मिनट भूनूंगी इसके बाद जो स्टफ़ किया बैगन था मसालों का वो भी इसमें डालूंगी ताकि इसके जो अंदर जो मसाले हैं और बैगन भी सेट हो जाए इन मसालों में। इस तरह से अब इसे अच्छे से कोट करके भूनूंगी। फ्लेम को मीडियम रखा है। मसाले नीचे लगते हैं तो देख समझ के अच्छे से इसे आप कंटिन्यूसली स्टे कीजिए। उसमें फ्रेश वाला करिया लीफ डाला है मैंने। करिया लीफ मस्ट डालिएगा, बहुत अच्छी खुशबू आती है और इसका अच्छा सा स्वाद आता है। अच्छे से मैंने सात से आठ मिनट अच्छे से इन्हें भुना है, पकाया है। अच्छे से भूनना है आपको। मसाले में अच्छी खुशबू आने लगी है। उसके बाद जितनी ग्रेवी चाहिए आपको उस हिसाब से डालेगा। मैं ज़्यादा पतली ग्रेवी नहीं करती हूँ, ये मुझे पतला पतला पसंद नहीं है, तो आप देखिएगा। बस जो बैगन है वो अच्छे से गल जाए इस हिसाब से पानी डालिएगा, ठीक है। मैंने आठ से दस मिनट ढक के पकाया तो बैगन अल्हम्दुलिल्लाह गल गए हैं। और मैं यहाँ पे एक स्पून धनिया पाउडर डाला है, बहुत अच्छी खुशबू आने लगी है। बैगन देखिए गल गए हैं मिनिमम अच्छे से। ढक के पकाएंगे तो बैगन जल्दी गल जाएंगे और मसाले की भी अच्छी खुशबू आने लगी है। और ग्रेवी इतनी ही मुझे इनफ है और थोड़ा मैं इसे पकाऊंगी तो ग्रेवी जो है थोड़ी थिक हो जाएगी। आप इसे राइस, रोटी, चपाती किसी में भी सर्व कर सकते हो और रागी के मुद्दे में भी आप इसे सर्व कर सकते हो। ये देखिए अच्छे से मैंने सात से आठ मिनट इसे अच्छे से पकाया है। बैगन ऑलमोस्ट गल गए हैं। देखिए इसे ढक के रख दीजिएगा। ये देखिए एकदम डन है। बहुत अच्छे बने थे Stuffedbaigancurry. प्लीज़ ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस रेसिपी को, ज़रूर ट्राई करके फीडबैक दीजिएगा। और इसे आप चावल, राइस, चपाती या रागी के मुद्दे में भी सर्व कर सकते हो। प्लीज़ ज़रूर ट्राई करके फीडबैक दीजिएगा। आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। फिर मिलती हूँ नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, बाय, टेक केयर।